तो चलिए शुरू करते हैं। A steamer goes downstream and covers a distance between two ports in five hours. यहाँ पे बोला गया है एक स्टीमर था जो कि डाउनस्ट्रीम जाके एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट तक उसे पहुँचने के लिए फाइव आवर्स लगता था। While it covers the same distance upstream in six hours, but उसे अपस्ट्रीम में एक घंटा ज़्यादा लगता था। If the speed of the steam is one kilometre per hour, find the speed of the steamer in still water. देखिए ये क्वेश्चन आपके लिए नया है, ये अपस्ट्रीम, डाउनस्ट्रीम और बोट वाला क्वेश्चन है। तो देखिए अच्छे से इसे समझ लीजिए। पहले समझ लेते हैं डाउनस्ट्रीम का मतलब क्या है और अपस्ट्रीम का मतलब क्या है। हुआ, देखिए डाउनस्ट्रीम का मतलब होता है the direction along the stream, मतलब लहर जिस तरफ जा रहा है हमारा बोट भी उसी तरफ जा रहा है, मतलब लहर के साथ साथ लहर का डायरेक्शन जो है हमारे बोट का भी डायरेक्शन वही है। समझ में आया? डाउन स्ट्रीम मतलब नीचे की तरफ, जिसी तरफ मतलब स्टीम जा रहा है और क्या बताऊँ लहर जा रहा है, उसी तरफ हमारा बोट जा रहा है। देखिए लहर का डायरेक्शन जो है बोट का भी डायरेक्शन वही है। समझ में आया? अभी अपस्ट्रीम का मतलब क्या है? The direction against the stream, लहर जिस तरफ जा रहा है उसके अगेंस्ट में हम लोग बोट को चला के लेके जा रहे हैं। तो देखिए डायग्राम में लहर का डायरेक्शन अगर राइट साइड है, मतलब राइट की तरफ है, तो बोट का डायरेक्शन लेफ्ट की तरफ है। समझ में आया पहले डाउनस्ट्रीम और, और अपस्ट्रीम का मतलब? उसके बाद नेक्स्ट जितने टर्म्स हैं सभी को पहले समझ लेंगे, उसके बाद जाके क्वेश्चन को करेंगे। इतना समझ में आ गया। उसके बाद इसमें क्या होता है, देखिए लहर भी जा रहा है, बोट भी जा रहा है, तो लहर का भी तो कुछ स्पीड होगा, लहर का भी तो कुछ स्पीड होगा और हमारे बोट का भी कुछ स्पीड होगा, तो दोनों का कुछ ना कुछ स्पीड होगा। तो स्टीम का स्पीड, लेट हम लोग सोचते हैं कि स्टीम का जो स्पीड है, स्टीम का जो स्पीड है मतलब लहर का, उसे हम लोग ले लेते हैं भी किलोमीटर पर आवर, और बोट का स्पीड इन स्टिल वाटर ले लेते हैं यू किलोमीटर पर आवर। समझ में आया? स्टीम के स्पीड को स्पीड, स्टीम का भी एक स्पीड होगा, बोट का भी एक स्पीड होगा, जबकि दोनों मूव कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि दोनों का कुछ ना कुछ स्पीड होगा। तो स्टीम के स्पीड को वी किलोमीटर पर आवर ले लेते हैं और boat speed in still water, मैं गलती से स्टीम के ऊपर स्टिल वाटर लिख ली, मैं उसे चेंज कर लूँगी बाद में जाके, उसे ले लेते हैं भी किलोमीटर पर आवर। समझ में आया? अभी ये दोनों का स्पीड हम लोगों ने लिख लिया, डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम का मतलब भी समझ लिया। देखिए अगर कभी हमारा बोट डाउन स्ट्रीम ट्रैवल कर रहा होता है, अगर कभी हमारा बोट डाउन स्ट्रीम कवर कर रहा होता है, इसका मतलब क्या है, लहर का डायरेक्शन भी सेम, बोट का भी डायरेक्शन सेम, तो स्पीड क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। स्पीड दोनों का प्लस हो जाता है। और जब हम अपस्ट्रीम ट्रैवल कर रहे होते हैं, लहर का डायरेक्शन एक और बोट का डायरेक्शन अलग, तो स्पीड माइनस हो जाता है। समझ में आया? देखिए डाउनस्ट्रीम में दोनों का डायरेक्शन सेम है तो स्पीड प्लस हो जाता है, और अपस्ट्रीम में दोनों का डायरेक्शन अलग है तो स्पीड माइनस हो जाता है। इतना समझ में आया? इतना ही टर्म था। अभी हम लोग क्वेश्चन में वापस आ जाएँगे। समझ में आया? अभी इतना टर्म और एक बार अच्छे से देख लीजिए, डाउनस्ट्रीम, अपस्ट्रीम, स्पीड, और डाउनस्ट्रीम में स्पीड क्या होता है दोनों का, अपस्ट्रीम में स्पीड क्या होता है दोनों का। बोट इन स्टिल वाटर वो लेते हैं खाली बोट का स्पीड, मतलब वाटर का स्पीड उसमें इंक्लूड नहीं है, इसका मतलब है खाली बोट का। समझ में आया? अभी हम लोग क्वेश्चन में वापस चलते हैं। देखिए लिखा गया था हमारा स्टीमर जो है goes downstream and covers distance between two ports, दो पोर्ट्स के बीच का डिस्टेंस। देखिए स्टीमर मतलब हमारा जो बोट है डाउनस्ट्रीम जाता है और कवर करता है distance between two ports in five hours. सोच लेते हैं वो जो पोर्ट है इसे मैं ड्रॉ कर दे रही हूँ, ए से बी तक है। डाउनस्ट्रीम में उसे कितने आवर्स लग रहे हैं, फाइव आवर्स लग रहा है। हुआ? डिस्टेंस तो सेम है अपस्ट्रीम में भी और डाउनस्ट्रीम में भी, एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट, बट जब वो डाउनस्ट्रीम जा रहा है तो उससे लग रहा है टोटल फाइव आवर्स, और जब वो अपस्ट्रीम जा रहा है तो उससे एक घंटा ज़्यादा लग रहा है, दैट इज़ सिक्स आवर्स। दोनों में डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस सेम है। देखिए अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम देख लीजिए पहले।
समझ में आया? If the speed of steam, speed of steam दिया गया है, वो जो वी किलोमीटर पर आवर वो दे दिया गया है, speed of steam is V kilometre per hour के जगह पे वन किलोमीटर पर आवर दे दिया गया है। बोट का स्टीम और स्टीमर, स्टीमर मतलब बोट ही है तो मतलब स्टीमर वो बोट, स्टीमर स्टीम इंजन वाला बोट, उसका स्पीड हमें निकालना है। स्पीड ऑफ स्टीम दे दिया गया है वन किलोमीटर पर आवर और speed of steamer boat, boat हम लोग निकालेंगे, दैट इज़ उसे ले लेते हैं एक्स किलोमीटर पर आवर। इतना समझ में आया? पहले देख लीजिए जो जो दिया गया है हम लोगों ने वो लिख लिया। डाउन स्ट्रीम में five kilometre sorry five hours लग रहा है, डिस्टेंस सेम है दोनों में, और अपस्ट्रीम में सिक्स आवर्स लग रहा है। Speed of steam one kilometre per hour दे दिया गया है, speed of steamer x kilometre per hour ले लेंगे। समझ में आया? देखिए बोट स्टीम का जितने भी क्वेश्चन होते हैं ना उसमें फॉर्मूला यूज होता है speed is equals to distance by time. Speed is equals to distance by time. यहाँ पे देखिए स्टीम और बोट वाला जितना भी क्वेश्चन होता है इसमें यूज होता है formula speed equals to distance by time. तो अभी देख लेते हैं हमारे पास गिवन क्या क्या है। देखिए डिस्टेंस सेम है, गिवन है, स्पीड गिवन है, टाइम भी गिवन है, सब कुछ गिवन है। तो यहाँ पे हमें डिस्टेंस तो निकालना नहीं है, हमें डिस्टेंस सेम दिया गया है, हमें speed into time is equals to distance कर लेना है। डिस्टेंस इज इक्वल्स टू, जबकि डिस्टेंस सेम है तो हम लोग क्या कर लेंगे, distance is equals to speed into time. अभी डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम लिख के पहले लिखते हैं। डाउन स्ट्रीम में क्या होता है, स्पीड प्लस हो जाता है, तो x प्लस वन, देखिए डाउन स्ट्रीम में स्पीड प्लस हो जा रहा था तो x प्लस वन, और अपस्ट्रीम में क्या हुआ है, स्पीड स्पीड माइनस हो जा रहा था तो x minus one kilometre per hour. इतना समझ में आया हुआ? देखिए स्पीड हम लोगों ने दोनों जगह पे निकाल लिया, डाउन स्ट्रीम में कितना है और अपस्ट्रीम में कितना है। उसके बाद डाउन स्ट्रीम में प्लस होता है और अपस्ट्रीम में माइनस होता है, हुआ। उसके बाद आगे चलेंगे अभी। उसके बाद देखिए हमें स्पीड मिल गया, टाइम भी मिल गया है, डिस्टेंस हमें निकाल मतलब स्पीड निकालना है, स्पीड ऑफ स्टीमर निकालना है एक्स जिसे लिए हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, speed into time is equals to distance. देखिए टाइम यहाँ पे डिवाइड हुआ था, उस तरफ जाके बस मल्टीप्लाई हो गया।
क्योंकि हम लोग कैसे करेंगे देखते हैं, चलिए। तो देखिए डिस्टेंस तो सेम है दोनों का, तो speed into time is equals to speed into time downstream में और अपस्ट्रीम में लिख लेंगे। तो डाउनस्ट्रीम का हो गया स्पीड कितना है एक्स प्लस वन और टाइम कितना है फाइव आवर्स, और अपस्ट्रीम का है x minus one into six, दोनों को मल्टीप्लाई करके लिख लेंगे। एल एच एस अगर इक्वल है तो आर एच एस भी इक्वल होगा, मतलब डिस्टेंस दोनों में सेम है, तो speed into time is equals to speed into time होगा। समझ में आया? तो five into five into downstream का एक्स प्लस वन, अपस्ट्रीम का स्पीड जो है six hours into x minus one. तो देखिए ये जो speed is equals to distance into time है, तो हम लोगों ने क्या किया, डिस्टेंस को एक तरफ रख लिया क्योंकि डिस्टेंस दोनों का सेम है, हम स्पीड इंटू टाइम करके आंसर को निकालने जा रहे हैं। डिस्टेंस तो सेम है, तो अगर हम लोग डाउनस्ट्रीम का स्पीड और टाइम को मल्टीप्लाई करेंगे तो डाउनस्ट्रीम में क्या होता है, स्पीड ऐड हो जाता है, मतलब x plus one into five equals to upstream का x minus one into six, क्योंकि हमें x का वैल्यू निकालना है जो कि है हमारे स्पीड ऑफ स्टीमर का, मतलब स्टीम वाले बोट का। तो x into five that is five x plus five equals to six x minus six. X वाले टर्म को एक तरफ ले लेंगे, बाकी सभी को दूसरी तरफ ले लेंगे। Five x minus six x equals to minus six already left hand side में प्रेजेंट है और प्लस फाइव दूसरी तरफ जाके माइनस फाइव बन गया, तो minus x equals to minus eleven. तो माइनस माइनस दोनों तरफ से कैंसिल हो गया, तो एक्स इक्वल्स टू इलेवन। तो speed of steamer boat equals to eleven kilometre per hour. तो आप इस नंबर को और एक बार अच्छे से कीजिएगा, क्वेश्चन को समझिएगा, नया टर्म है हुआ। तो thank you for watching, take care.